लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइटिन को प्रेस करें अरे तुम लग चुप के हो गए बोलो बोलो अभी क्या हुआ क्याप्टन विराद आइस्टी 5664 रिपोर्डिंग सब्सक्राइब क्या हुआ सौरी सर मैं मुझे नही पता था यहां कीच़ए सर मैं साफ करते था गुट ब्लॉक सर सर सौरी सर वो कीचर गिर गी सर मैं सर ट्रेन का बुलाव आ गया सर एक काम करते महां बात रूम है महां मुझाफ कर ले ना सर चलिए ना सर चलो बाई चलो सर को तंग मत कर चलो मुझे ना सर चलो प्लाटफोर्म नमबर पांच पर आ रहे है तर ग्यवाद मुझे ना सर चलो कर सकते हैं भया भया प्रुम कैसे हो वेड पूतू कैसी पिराट पेटाशंब उर्याट अच्छा पिता जी यह मेरे दोस्त आजी चेली बवक्त जहीं नी तुम चलो यहाँ ज़ी ज़ी पिताजी हडबड़ी किस बात किये जा का रहे हम पता नहीं है पता नहीं है तुझे अगर पता होता तो मैं आपसे क्यों बूचता अचो पोई सुन हम तेरे लिए लड़की देखने जा रहे हैं शुब महुरत खत्मोने में सिरफ तेईस मिनट बचे हैं और शाम के पांच बजे के बाद ग्रैबी टीक नहीं है और कल से श्रा करते हैं खाते पीते नहाते दोते फिर उसके बाद चलेंगे बेटा दिन बाद दिन तेरी उमर भी तो बढ़ते जा रही है अरे एक दिन में उतनी उमर का तो रहूंगा मैं और चुप करो तुसी चौथे में डालो पाजी ओ भाओ जी टेक्सी या प्लेन नहीं है लाओ जी नमस्ते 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 नमस जहन बैठिया बैठिया ना क्या बात है बाइसाब आने में बहुत देर हो गई अरे बाइसाब क्या करें ये बटर तो लगा ले उसे तुर्ट में चला के लानी सकते थे शुब महुरत खत्म होने से पहले लड़की को देखना था इसलिए इसे स्टेशन से सीधा यहां लेकर आगे आप लड़की को बुलाइए ना जी जी बेटी को बुलाओ ना साइबा साइबा ये तो साइबा है अभान वान जी बुलाओ ये तो साइबा है साइबा गाती बहुत अच्छा है आप क्या सुनना पसंद करेंगे कोई भी अच्छा गीत गाले लड़के के कपड़े को देखके तो जन्न गणमा नहीं गाना पड़ेगा हुआ अचा है अब पुतर तुड़ी चंगी ही ना उनके घर का नमबर आपके बास अभी से 0226277 एक मिनिट माव 022789 हलौ जी में विराठ बोल रहा हूं इस भी जिलोमत लड़की का फौन है इधर बेठो है मुझे लगता है कि हम दोनों की मैचिंग सही नहीं होगी लेकिन मैं दुआ करता हूँ कि आपको मुझसे अच्छा लड़का मिल जाए सॉरी फॉर दर ट्रबल ओए बेव गुफ तरी प्रॉब्लम क्या है भूल जाओ वो तुझे क्यों पसंद नहीं है उसकी एक वज़े तो बता एक वज़े नहीं तीन-तीन वज़े है क्या देड मीटर की चोटी है ये भी कोई वज़े होती है जिन लड़कियों के चेंज के बाल होते हैं डेड़ गंटा लगता हुने बाल बनाने में इसके डेड़ मीटर के यानि की छे गंटे लगेंगे पार्टी जाने के लिए सारा दिन मुझे इंतिदार करना पड़ेगा और दूसरी बात वो बहुती शरमीली और डरपोक किसम की लड़की है देखा अपने बाप पे हाथ उठाती है तो पहली से स्ट्रीक्ट होना चाही था पापा को मारो यह आदत तो आप ही ने डाल रखी है और तीसरी वज़ा क्या है तीसरी वज़े यह कि मुझे चाहिए एक स लड़की उसे देखके ऐसा लगता कि जैसे वो अभी अभी गाउं से आई है अभी इतने सारे पैसे क्यों चाहिए तुझाई तुझाई को लिला के छे लोगों को कॉफी बिलाई है उसी की टिप है अरे बाई